सब्सक्राइब and craving the bell icon for the latest updates and notifications जो एक पार प्रेल करने बाद ये सोचता है कि मैं कभी जंदगी में पास ही नहीं कर सकता एक पार हार जानے के बाद तो ये सोचता है कि मैं कभी जंदगी में जीत नहीं सकता यह वीडियो है उनके सोच को जूट सबित करने के लिए उनको मोटिवेट करनी और यह कहानी है कैरोली टकक्स नाम के एक स्पोर्ट्समेंट का और यह कहानी एक स्प्रेंट किया है मिस्टर संदीप महसर जी यह कहानी है 1938 कैरली नाम के एक आदमी की अंगेरियान आर्पी और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपिंशिप्स होई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सब को अल्मस्ट कंफर्म था कि 1940 में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल कैरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सफना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का पैस्ट शूटिंग हैं बनाना है पैस्ट बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया पैस्ट शूटिंग हैं तो साल का फ़क्त पैस्ट शूटिंग में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम्प चल रहा था जो प्यों आर्मी में था तो एक एक्सिडेंट होगी उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीदना था उसने एक हैंड ग्रेनेट फट गया और वो हाथ चला गया जो उसका सपना था जो फोक अब अब उसके पास दो रास्ते थे एक तो यह कि वह बाकी की पूरी जिल्दगी रोता रहे और कहीं जा गर गए छुप जाए यह अपना जो गोल था जिस पे उसने फोकस किया हुआ था उसको पखडगर गर रखिए तो उसने फोकस किया उसपे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आंड एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था कि एक महीने तक उसका हॉस्पिटल में इलाद चला साथ के लिए और सई एक महीने बाद और भी ट्रेनिंग शुरू करते ही साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद मतलब के 1939 में वो वापिस आया थी नाशनल चैम्पियंशिट हो रही थी महीं पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोल शूटर्स थे वाँ उन्होंने जहां करके उसको गंगराचुलेट किया आगी यार देखो यह होता है जस्पान यह होती है स्पोर्च्में स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बा किसी को नहीं पता था कि वो एक साथ से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने नहीं आया तुम्हार साथ कॉम्पीट करने आया तुमसे लड़ने आया हूं नयार हो जो और कॉम्पेटिशन बाकी सब महाँपर चितने भी लोग थे वो कॉम्पीट कर रहे थे अपने वैस्टार जे कॉम्पीट कर रहने अपने ऑ्न्ली हैंड से वाँगी घिके रोन गी ता गिया वो यहां नहीं रुखा इसका गोल फिर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं इस पूरी दुनिया का बेस्ट शूटिंग है बनाना है उस नमना सारा फोकुस उठागर के डाला नाइटीन फॉर्टी पे जब अलबिक्स होने वाला थे कि यह लेकिन नाइटीन 4डी सटों पिक स्क्राव श्रॉत क्या चाटिया राणितीन जिस परना सारा फोकुस उठागर के कांड दाल दिया rncl944 में जो घूलमपिक्स ने वाले कि स्कू नाइटीन 4डी4 मी 9 लब्क्स होने वाले कre क्ट्वी कैंसे होने ह॥ वोल्ड वार के वेज़े से, फिर से के वेज़े से, उसने इपना सारा फोकॉस उडा करके डाल दिया 1948 के उलम्टिक्स के, 1938 में उसकी एज थी, 28 साल, 1948 में उसकी एज हो चुटी थी, 38 इयर्स, और जो यंगर जो प्लियर्स आते हैं निकल करके, उनसे कॉम्पीट करना, मुश्किल होता चला जाता है, लेकिन उसकिल नाम का यह वर्ड थाई दी उसकी दिख सरी दी, वो गया, पूरे वर्ल्ड के बेस्ट सुटर जा एव हुएता, जो अमने बेस्था आट चे पुंपीट कर रहे था, और कौन जी था, तो मैन विधी ओनली हैट, लेकिद वो तब भी नहीं हुटा, 1952, औलम्पिक्स, दुबारा कॉंपीट दिया उसमें, और इस बार गोल्ड मेडल को जीता, गैर लीड, चार साल बात दुबारा से, और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया ओलम्पिक्स, इस पर्टिकलर कॉंपीटिशन में उससे पहले, किसी भी अंदीट ने ल अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ, उसके पास लिस्ट होगी पहानों की, कि मÈं इस फज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में, इस फज़े से मैं कुछ नहीं कर भाया, बहुत नंबी लिस्ट है, तो उसी तरफ आफ विनर के पास चले जाओ, उसके पास में हजार यह होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा झाल